श्री रामकृष्ण परमहंस ना अद्भुत जीवन नी संक्षिप्त प्रस्तुती आपसव स्वामे विवेकानन विशेतो परिचित छो परंतु एमनों जेमने घर्दर कर्यू एवा महान शिल्पी जगत गुरुनी ओर्खान विना स्वामे विवेकानन नो परिचय शू अधुरो नहीं रहे ठाकुरु श्री रामकुष्ण परमहंस अन्य साधू के आचार्यूनी जेम कोई बाहिया रिद्भाद जेवी के तिलक, माडा के जटा अथ्वा चोकस प्रकारनी वेश भुशा एवा बदा थी साव अलिप्त हता एमने जयरे एमनो पलाठी वाडी ने बैठेलो प्रचलित फोटो बताव्यो त्यारे एमने टिपणी करता कहुं हतु के आ खुब उँची भाव अवस्थानो फोटो छे मित्रो आ संक्षिप्त जीवन विशेनी माहिती स्री रामकुर्ष्ण मिशनना पुस्तको माथी एक्टी करीशे पुस्तको जेवाके स्री रामकुर्ष्ण परमहंसनों संक्षिप्त जीवन एमना विस्तरुत जीवननों पुस्तक अने श्री महेंद्रनात गुप्त द्वारा रचित अत्यन्त मनोहर पुस्तक श्री रामकृष्ण कथाम्रत तेमज श्री रामकृष्ण परमहस ना सोल सन्यासी शिष्यों ना संक्षिप्त जीवन चरित्र माथी माहिती प्राप्त करी छे अहीं ए जान्मों पण जरूरी छे के आ बधा पुस्तकों मा रहेली माहिती नी चोक्कस्तानो आधार्शूं छे आ पुस्तकों नी माहिती इटला माटे भरोसा पात्र छे कारण के ठाकुर श्री रामकृष्ण परमहस द्वारा पोताना शिष्यों आगल एमने पोते पोताना जीवननी घटनाओ अने प्रसंगो एमनी साधनाओ अने अनुभवो तथा एमना उपदेशो कहा चे जे एमना शिष्योय नोंधी लिदा हता अने पाचल थी उस्तका कारे प्रकाशित करिया चे जे मा ठाकूर श्री रामकृष्ण परमहस ना रदैस परशी उपदेशो अने घरगत्तु कही शकाए तेवा द्रस्टान्तो द्वारा धर्म, शद्धा, भक्ती, ज्यान, कर्म, अध्यात्मिक्त, सर्व धर्म समन्वै, शीव भावे जीव सेवाना आदर्शोने एक दम सहज सरणता थी, सवने गड़े उत्री जाए, ते रीते आ खुबज प्रचलित पुस्तक श्री रामकृष्ण कथाम्रुत मा रजु करिया चे संपूर्ण वीडियो नी रजुआत त्रण भाग मां चे आ पहलो भाग चे, जेमा श्री रामकृष्ण परमहंस नी और साधारन साधनाओ अलोकिक इश्वरिय दर्शनों अने एमना दिव्य चरित्र नी एक जहांकी जिग्नासुओं मा वहेच्वानों नम्र प्रयास चे एमना विशे अधिक जानकारी अने एमना पुस्तकों नी आउनलाइन डिलिवरी माटे बेलूर मटनी वेबसाइट विजिट करवा विननती चे यदा यदा ही धर्मस्य गलानेर भवत इभारत अभ्युद्धानम अधर्मस्य तदात मानम स्रजाम्याम परित्रानाय साधूनाम विनाशायच दुश्कृताम धर्मसंस्थापनार्थाय संभर्वामी युगे युगे हे अर्जुन जयरे जयरे धर्मनी पड़ती अने अधर्मनी वृद्धी थाईशे त्यारे त्यारे हूं मानव जातीना कल्यान माटे अवतार लवचून जयरे जयरे आपना आ जगतमा विकासने कारणे तथा उभी थती नवी परिस्थितीने कारणे नवी सामाजिक गोठवननी जरूर उभी थाईचे त्यारे त्यारे शक्तीनू एक मोजू आवेचे हूं तमारी समक्ष एक एवा अवतारना जीवननू वरणन करवा जयरे हो छू जयमने देशमा एक आवू मोजू गतिमान कर्यू अने जे समक्र विश्वमा फैलाए गयू स्री रामकुष्ण परम्हंसना जीवननो अभ्यास करता एमनू एक महत्वनो अवतार कार्य जाने के बधा धर्मों अने संप्रदायोंनी मतांधता दूर करवा अने तेमनों बधानों समन्वई साधीने जेटला मत छे तेटला इश्वर सुधी पहुचवाना पत छे एवू साबित करवानों होई एवू लागे छे तेओ बंगाडी मां कहता जतो मत ततो पत स्री रामकुष्ण परमस नू प्रिय उदाहरन हतो के एक तड़ावने चार घाट होई हिंदुओ पाणी पिये छे एक घाटे तेओ कहे छे जड मुसल्मानों बिजा एक घाटे पाणी पिये छे तेओ कहे छे पानी अंग्रेजो त्रिजा एक घाटे पाणी पिये छे ने कहे छे वाटर तेम वड़ी बिजा लोको एक घाटे पाणी पिये छे ने कहे छे एकवा एक इश्वर तेना अनेक नाम स्री रामकुष्ण परमहंस नो जन्मा बंगाल ना हुगली जिल्लामा कामारपुकुर गाममा पिता खुदिराम चट्टोपाध्याई अने माता चंद्रामनी देवी ने त्या थयो अत्यंत प्रमानी सत्य वचनी अने सेवाभावी एवा अदंपत्ति ना घरे विक्रम सम्वत अधारसो बानुनी फागन सूद बीज एटले के इस वीशन अधारसो छत्रीस ना फेबरुआरी नी अधार मी तारीक बुद्धवार ना रोज जन्म थयो स्री रामकुष्ण परमानस ना पिताजी नू मोल गाम देरे गाम हतो त्या एक जमिनदारना त्रासने कारणे एम ने ये गाम छोड़वू पड़ेलो स्री रामकुष्ण परमानस नू राशी नाम शंभू चंद्र अने माता एम ने प्रेम्थी गदाधर अथ्वा तो गदाई कहीने बोलावता बालक गदाधर नी मुखाकृती खुबच आकर्षक अने अत्यंत मनोहर हती एम नामा अव साधारन बुद्धी अने प्रतिभा बाल पन थीज व्यक्त थया हता कामार कुपूर गामना मुर्ती बनावता कारिगरों नी एक अड़ा एमने खुब गमती अने एमनी अंदर पन अद्भुत सर्जन शक्ती धीरे धीरे विकसित थती गई घरनी देव पूजा मा एमने खुब बच आकर्शन रहतु अने सु मदूर कंट थी गदाधर भजनों अने शलोकों गाता जगनात पुरी जता आवता साधो कामार कुपुर गामना पादर मा रोकाता त्या जईने गदाईने साधो नी सेवा अने सत्संग करवानू खुबच गमतु तथा पुराणियोंनी कथा किर्तन वगेरे सांभडीने बाडपन माज गदाधर ने रामायन, प्रहलात चरित्र आख्यान, महाभारत, भागवत वगेरीनी आबेहूब रजुवात करवामा खुबच आनन्द मलतो एमनू चित अत्यंत एकाग्र अने पवित्र हतो अने परिणा में खुबच सात्विक एवा ए मनने छती सात वर्षनी उम्मरे प्रथम भाव समाधीनो अनुभव थयो ए त्यारे थयो जारे एमने जटा जूट शंकरना मस्तक जेवा काला डिबांग वादलो जोया अने वच्चे श्वेत बगलाओनी एक लाम भी हार मालाना आकारमा गोठवाईने आकाशमा उर्ती उर्ती आवी अने पिला वादलाना गडामा जाने के आरोपाई गई गधाधर तो ए द्रश्य जोईने एटला भावावेशमा आव्या के तेज खणे एमने पोताना शरीरनो आसपासना जगतनो के मित्रों नो भान रहू नहीं अने बेहोश थैने पड़ी गया आ प्रथम भाव समाधी बिजी वकत भाव समाधी गाममा महा शिवरात्रिये शिवजी नो पाठ भजवनार नव मलवा थी गदाई ने शिवजी नो पात्र भजवानू कहवामा आगू जेवाए शिवजी ना वेशमा नाट्य मंडप मा धीर गंभीर मानसिक्ता साथे प्रवेश्या एज समये अचानत नित्रों मा थी अश्रुपात शरू थयो एमनू मन निराकार्मा लीम थयो अने देवभान गुमावी बैठा आ भाव छेग बिजे दिवसे उत्रयो अने मन फरी सामान्य बन्यों इस वीशन अधार्सो तेंतालिसमा गदाधर ना पिता खोदिरामजी नो स्वर्गवास थयो ते वखते एमनी उम्मर सात वर्षनी हती अत्यंत शुत्य चित अने सम्वेदन शिल बाल मानस उपर अचानक पड़ेलो आ आघाद बालकने विचार्मगन अने अंतर मुखी बनावी देशे गदाधर निर्जन एकांत स्थडों मा समय वितावेशे अने धर्मशाडाना साधू संतों नी सेवा थी ओताना मनने शांती आपवानो प्रयत्न करेशे दस वर्षनी उम्मरे गदाधर ना जनोईनो प्रसंगा आवेशे पडोशमा रहता एक माताजी जेमनू नाम धनी लुहारण हतु ए गदाधर ने बालक तरीके खुब बच प्रेम करता अने गदाधर पासे थी एमने वचन मांग्यू हतु के जनोईना प्रसंगे प्रथम बिक्षा मारी पासे थीज स्विकार जे बालक गदाधरे वचन आपि परंपरा अनुसार प्रथम बिक्षा पोतानी माता पासे थी स्विकारवानी होई छे ते समयना समाजमा ब्रहमननू बालक जनोई पचीनी प्रथम बिक्षा ब्रहमन पासे थी ग्रहन न करे ए बढ़वाखोर अने बहु मोटी क्रांती समु वर्तन हतु समक्र परिवारना समझावा छता बालक गदाधरे पोते वचना प्युचे माटे कोई पन काले होताना वचननो पालन कर्षेज एम जणावीने प्रथम विक्षा धनी लुहारन माताजी पासे थीज स्विकारेचे यगनो पवितना प्रसंगनो विशेश आनन गदाधरने एटला माटे हतो के हवे कुल देवता रगुवीरनी रामेश्वरना बानलिंगनी घरनी पुजानो अने देवोने स्पर्ष करवानो अधिकार मल्यो हतो घरनी पुजामा देवतानू ध्यान करती वखते गदाधरने अवार नवार भाव समाधी थती अने देवताना स्वरुपना प्रत्यक्ष दर्शन थता ते समये अत्यंत रोमांचित थैने आँख माती अश्रूना प्रवाह साथे बाहयभान रहीत थैने बेहोश थै जदा वारमवार आप्रकारना लक्षणों जोईने माता चंद्रामणी देवीने गदाधरना आरोग्यनी खुबज चिन्दा थवा माणी इस वीशन अधार सो ओगण पचासमा एटले के पिताजीना स्वर्गवासना च्छव वर्ष बाद स्री रामकुष्ण परमहंसना मोटा भाई रामकुमार घरनी आर्थिक स्थिती सुधारवा कलकत्ता जवानों निर्णई करे शे अने साथे पंदर वर्षना गदाधरने प पोता नी साथे कलकत्ता लई जाई शे कलकत्ता मा रामकुमार कर्मकांड नी साथे शाला मा शिक्षक तरीके काम करे शे अने गदाधरने पन भणवा माटे आग्रह करे शे पंदर वर्षनों गदाधर मुटा भाई रामकुमार ने कहे छे मात्र पेट भरवानी विद्या थी शुँ भगवान मलशे मारे तो एवी विद्या भणवी छे के जे प्राप्त करवा थी इश्वरना दर्शन करीने संसार मा मनुष्य धन्य थाई जाए पंदर वर्षना बालत मा जीवन ना उद्देश प्रत्य आटलीस पस्ट समझन हती कारण के एमने पितानों इश्वर परायन जीवन जोयू हतु अने पंडितों नू अहंकारी वर्तन पन जोयू हतु के जेओ मात्र कपडा नी एक जोड जित्वा माटे वाद विवाद ने चर्चा करता आथी गदाधर ने मनमा थया करतु हतु के पोतानों जीवन साधारन ब्राम्मन भटजीना कर्मकांडी जीवन जेवू जीववा माटे न थी बे वर्ष वित्या परन्तु घर नी आर्थिक स्थिती सुधरी नहीं बीजी बाजू कलकत्ता मा एक जमिंदार नू आवसान थाई शे एमना पत्नीनू नाम हतु राणी रासमणी एमने स्वप्नमा देवी मातानी आगना मणी के भागी रथी गंगाना तीरे मारू एक भव्य मंदिर नू निर्मान करो स्री रामकृष्ण परमहंस अनयमना मोठा भाई स्री रामकुमार कलकत्ता आव्या एना आठ वर्ष पहला एटले के इस वीशन अधारसो एकतार इस थी अधारसो पंचावन दर्म्यान कलकत्ता थी तेर किलोमिटर उत्तरे दक्षिनिश्वरमा ते समयना रुप्या नाव ल निर्मान थयो गंगा नदीना किनारा उपर बांधेला एक पगत्या बंद घाट थी मंदीर संकुलमा प्रवेश्ता मंडपनी डाबी अने जम्नी बाजुए छ छ शिवालेईना मंदीरों छे चौकमा वच्चोवच भवतारीनी काली मातानू मंदीर एनी दक्षिने नाट्य मंदप अने काली माताना मंदीर नी उत्तरे राधा कांतजीनू मंदीर बनावामा आव्यू छे संकुलनी फरते ओरडाओ छे जेमा अनाजना भंडार, रसोई घर, वासनों मंदपोंना स्टोर रूम, कर्मचारियोंना रहवानी जग्या अने ओफिस छे गंगा तीरे थी जे मंदप मा थी संकुल मा प्रवेश कर्यो एनी उत्तरे आवेला छो शिवाले नी उत्तरे अर्ध चंद्राकार आसरी वालो ओरडो जे आजे विश्व भरना श्री रामकुरुष्ण परमहंस ना भक्तोनू आकर्शन नू केंद्र छे त्यां पाचल थी स्री रामकुरुष्ण परमहंस रहता हता ए ओरडानी उत्तरे नोहबत खानू छे जियां पाचल थी स्री रामकुरुष्ण परमहंस ना माताजी अने पत्नी स्रीमा शार्दा देवी रहा हता नोबत खाना नी उत्तरे पंचवटीनु गाड जंगल हतू जियां श्री रामकृष्ण परमान से अत्यन्त कठीन साधनाओ करी हती जेना विशे आपने आगल जोईशू राणी रास्मणी ए भव्य संकुलनी रचनातों करी अने त्यार पची पुजारी नी शोद शरू करी परंतु ए समय ना रितिरिवाज ने ए काड़नी परंपरा प्रमाने कारण के राणी रास्मणी उच्च जातीना नहता आथी पुजारी तरीके कोई ब्रामन एमना मंदीर मां जोडावा तैयार नहता आथी राणी रास्मणी ये शास्त्र सम्मत उपाई करयो अने ए मंदीर ब्रामन ने दानमा आपी ने रामकुमार जी ने पुजारी तरीके जोडावा मनावी लिधा आम रामकुमार जी काली मंदीर मां पुजारी तरीके जोडाया आ प्रसंग अईतिहासिक द्रस्टी ए अगत्यनों छे कारण के त्यार्थी श्री रामकृष्ण पन श्री राधा कांतजीना मंदिर मां पुजारी बन्या अने काली मंदिर संकुल साथे संकड़ाया अने एनी साथे श्री रामकृष्ण ना जीवननों नवो अध्याय कस्ट मै साधनानों बार वर्ष्णों तबक को शरू थाईचे खुबज आतूर व्याकोड साधत तरीके अने भक्ती तरबोड हैया साथे तेमज माताजीना दर्शन सक्षातकार नी अदम्य जंकना साथे एमनों व्याकोड रुदन शरू थायो बार वर्ष मां थी छव वर्ष एमने उंग पन आवी शकी नहीं गूख तरसनू दिवस रातनू भान रहू नहीं तो एवी स्थिती मां कपडा पहरवानू के पोता ना व्यावहार नू ध्यान राखवानू तो केम शक्य मनें मुर्थी मां स्वयम इश्वर बिराजेला छे एवी भावना थी तेओ पुझा करता अने पुझा करती वखते एटला तन्मई थाय जता के तेमने बाहे जगत नी तेमज आसपास उभेला लोकों नी संपूर्ण विस्पूती थाय जती अंग्न्यास अने कर्ण्यास करती वखते मंत्राक्षरो उज्वळ आकारे पोताना देहनी अंदर प्रवेश्ता एमने देखा था कुंडली नी शक्ती शरीर ना जे भागने छोडी ने उपर मस्तिश का तरफ गती करती तेते शरीर नो भाग तद्दन जड बनी जतो शास्त्र विहित पुजा प्रमाने ज्यारे रम अक्षर नो उच्चार करी चारे बाजू जड छांटता त्यारे जोई शक्ता के पोतानी आजू बाजू सैंकडो ज्वाडाओनी ओलंगी न शकाये वी दिवालना एमने प्रत्यक्ष दर्शन थता कुजा मा तनमाईता थी एमनू मुख प्रकाश मै अने तेजस्वी बनी जतू दर्म्यान मा मोटा भाई रामकुमार जी ना स्वर्गवास थी एमनू मन खूब विहवड बन्यो एवा विचारे के इश्वर ना साक्षातकार सिवाई दुखो के आनिस्टो नो अंत आवी शक किनी जवाबदारी पणेमना उपर आवे शे परंतु चित संपूर्ण पणे इश्वरा भिमूख बनी गयो छे बपोरे एकांत वास अने रातरे मंदीर नी उत्तरे आवेला घनगोर पंचवटी जंगल मा स्री रामकुर्ष्न परम्हंस रात वितावे शे जयरे वहली सवार पाचा फरता त्यारे उंडा ध्यान अने पुष्कड अश्रुपात थी एमनी आखों सुझेली रहती गणी वार रातरे यगनो पवीत जनोई काड़ी ने ध्यान मा बैसता पाचर थी एमना शिश्योंने समझावता एमने जनाव्यू के ए समये हूं अस्ट पाश थी मुक्त थवानी साधना करतो हतो ए अस्ट पाश एटले गुरुणा लज्या कुलाभिमान संसकाराभिमान भय माननी एश्णा ग्नाती अने अहंकार उताना पवित्र अने शुद्ध मन उपर नवा संसकार रच्वानी एमनी क्षमता अध्भुत हती हूं ब्रहम्हन छूं ए अभिमा अननों त्याग करवा माटे हूं रजकन नी पन रज छूं एवो भाव अने संसकार मन उपर रच्वा माटे अडधी रात्रिये तेओ मंदीरना अन्य कर्मचारीना घरना शौचालैनी सफाई पोताना लांबा वाल थी करता अने ए समय अत्यन्त व्याकुणता पुर्वक माताजी ने प्रार्थना करता के मारा मन माथी हूं ब्रहम्हन छूं एवो अभिमान एवो अहंकार दूर करो अने मने दासना दास बनावी दो एवी विशुद्द अने आर्द्रता भरी प्रार्थना करता सांबडीने पत्थर पाशान पन पिगडी जाए एकाल अने संजोगो मुझब आ केटली क्रांती कारी अने उदार मनो अवस्था हदी हवे माताजीना साक्षातकार नी एमनी जंगना अत्यंत तीवर थवावाणी अने माताजीना दर्शनना अभाव मां माताजीना विरहनी पीडाने कारणे खुबज आकूल व्याकूल रदये अक्रंद पुरुवक रुदन करता तियो कहता ओ मां तू क्या छो मने दर्शन आपो रामप्रसादे तारो सक्षातकार करयो रामप्रसाद इटले जेम गुजरात मा भक्त कवी नर्सी महता थे गया एम बंगाड मां रामप्रसाद भक्त कवी हता इटले रामकृष्ण परम्हंस कहे छे, रामप्रसादे तारो साक्षातकार करयो, शूं हूं एवो हीन छूं के तुमारी पासे आवती नथी, मने मौज मजा, धन दौलत, मित्रो के भोग विलास मां थी, कशानी तुरुष्णा नथी, हे मां मने तो तारा दर्शननी लगनी ल आगी छे, स्री रामकृष्ण परम्हंस नी आखो मां थी, अस्खलित अशुधारा वह्या करती, अने संध्या समये, मंदीर मां आरती नो घंटाराव सांबडी ने फरी थी, जमीन उपर पोताना मुख ने गसता, करून आक्रंद करता, तेओ मांने कहता, मां आ वधू एक द अरती नी समक्ष, दारून वेदना पुर्वक प्रश्न करता, हे मां तू साची छो, के पची जड पत्थर नी मुर्ती छो, शू वास्तविक्ता वगर नी केवल कल्पनाज छो, जो तू खरे खर हो, तो मने तरा दर्शन कैम देती नथी, शू तू केवल मननो तरंग छो, आ अनीवार मुर्ती समक्ष, जड वत, हल्या चाल्या वगर, शुन्य मनस्क बनीने बैसी रहता, तो कोईवार ए पांच वर्षना बालक नी माफक आक्रंद करता, तो वड़ी कोईवार पूजाना फुल माताजी ने अरपन करवाने बदले, पोताना माथा उपर मुकी देता, ज़रे नेवेदि धरावता होई, त्यारे मा काली समक्ष, एकी टफसे जोई रहता, तो क्यारे कल्ला को सुधी आरती उतारिया करता, एमना आवा व्यवार थी, गणा खरा लोको एमने पागल समझवा मांडिया, आदर्म्यान एमने धनना त्याग करवाना संसकार ने मन अने गंगा नदी मा घोटन भेर पाणी मा उभा रहीने, एक हाथ मा माठी अने बिजा हाथ मा धननो सिक्को लईने, सिक्को माठी माठी सिक्को, सिक्को माठी माठी सिक्को, एम त्रण वार बोल्या, पची माठी अने सिक्का ने गंगा मा फैकी दिधा, त्यार बाद आजी आपने आगलवधिये ए पहला आ धनना त्याग साथे संक्ड़ाय ली एक रस्प्रद घटना सांबढ़िये पाचल थी नरेंद्रनाथ दत इटले के स्वामी विवेकानन युवा वस्थामा एमनी पासे आवता आने जारे एमने जानियू के अजानतापन श्री रामकृष्ण धननो स्पर्ष करी शक्ता नथी तो स्वामी जीये एमनी परिक्षा लेवानू नक्की करियू जारे श्री रामकृष्ण परम्हंस एमना ओरडामा नहता त्यारे नरेंद्र नाथे एमनी पथारी नीचे धननो सिक्को मुकी दिधो जैनी श्री रामकुष्ण परमंस ने खबर नो हती परंतु ज्यारे तेओ एमना ओरडामा पाचा फर्या अने जिवा एमना पलंग उपर बैस्वा जाई छे कि तरतच विजडी ना जटकानो अनुभव करीने उचली ने फरीती उभा थेई जाई छे अने कहे छे जरूर आनी नीचे काईक छे जारे एमने जान्यू के नरेंद्र नाथे एमनी परिक्षा करी हती त्यारे एक खूब प्रसन न थाया तेव पोताना शिश्यों ने कहता के कोईपण व्यक्ति ने गुरू तरीके स्विकारवा पहला एमनी खूब कसोटी करवी जोईए अपने फरीती श्री रामकुष्ण परमस नी जीवन कथा आगलवधारी तो एमनी मनोदशा एवी हती के जिया सुधी काली माताना दर्शन न थाय त्या सुधी एमनी विवलता ने एमनू आक्रंद दिवसे ने दिवसे घणू वद तु गयू काम कांचन ए इश्वर दर्शन मा मुख्य विग्न छे अने प्रत्येक स्त्री मारी माता छे आ विचार तेमना मन मा सज्जड थे गयो आशा निराशा वच्चे दिवसो अठवाडियाओ अने महिनाओ सुधी जोला खाता रहा अने माना दर्शन नी उतकंठा खुबज तिव्र बनती गई पाचर थी एमने एमना शिष्चों ने जणाव्यू हतू ए एमनाज शब्दों मा सांभ़िये माना दर्शन न थवाती ए वकते हुँ दारून वेदना अनुभवी रहो हतो जाने एवू लागतू हतू के भीना टुवाल नी जेम कोई मारा रदैने नीचोवी रहो छे मानो वियोग मने असहिय थई पड़ियो जीववामा मने रस न रहो एवामा एका एक मारी नजर मंदीर मा राखेली तलवार उपर पड़ि जीवन नो अन्त आणवानो निश्य करीने हू एक पागलनी माफक कुद्यो अने तलवार उपाडीने मारा गड़ा उपर जिकी परन्तु एका एक जगदंबा मारी आगल प्रगट थया अने मारो हात पकड़िली दो अने हुँ बेभान थैने जमीन उपर पटकाई पड़ियो ए पचीशू बन्यू तेनी तेमज ए दिवस अने बिजो दिवस शी रीते पसार थयो तेनी मने खबरज न थी परन्तु मारू अंतर एक अपूर अने विशुद आनंद ना प्रवाहमा नाई रहु हतो अने जगदंबा नी हाजरीनो मने अनुभव थे रहो हतो बिजा एक प्रसंगे एज अनुभवनो वर्णन एमने कई आरिते कर्यू हतो जयरे मा जगदंबाय मने दर्शना प्या त्यारे जुदा जुदा भागो सहीत मकानो मंदीर अने अन्य सर्व वस्तो वगेरे बद्धू मारी नजर सामेती अद्रश्य थाई गयो एनी कश्री निशानी न रही एने बदले चैतन्यनो अफाट अनन्त तेजो मैं महा सागर मारी नजर पहुँचे त्यासुती विस्तरी रहो भयंकर घुगवाट करता प्रचंड तेजो मैं मोजाओ मने गड़ी जवा माटे बेफाम पने मारा तरफ आवी रहा हता आँखना पलकारा मा ए मोजाओ मारा उपर धसी आवया अने मने गड़ी गया हुँ हाफी जईने ए मोजाओ मा सपड़ाई गयो अने बेभान थाईने नीचे पटकाई पड़यो भान मा आवयो त्यारे मोटे थी मा मा एम बोली रहो हतो स्री रामकृष्ण परमान से त्यार बाद एम नो अनुभव व्यक्त करता जणाव्यों के माना साक्षातकारना अनुभव पची लोकोनी हाजरीनों मने भाग्येज भान रहतू एबधा मने जीवती व्यक्तियों करता चित्रों के पड़चायाओ रूपे विशेश भासता इटले एमनी समक्ष जगदंबा साथे मारी लाग्णियों व्यक्त करता मने जराई लज्जा के शरम आवती नहीं हूं मुक्त पणे मानी साथे वादचित करतो पण जयरे माना वीरहमा बाहय भान भुलतो त्यारे भक्तोंने आशिर्वाद आपती अने अभाई दान आपती माने अनुपम तेजों में स्वरूपे मारी समक्ष जोतो ते हस्ती वातो करती आश्वासन अने उपदेश आपती त्यार पछी श्री रामकृष्ण परमहंस ना जीवन मा अनेक रोमांचक आध्यात्मिक अनुभवोनी हार माणा शरू थै शू समाधी अवस्था के शू जागरत अवस्था तेव सत्तत मानी हाजरीनों अनुभव करता अने मा कालीनी मुर्ती साथे वातो करता अने अनेक विचित्र अनुभुतीनों अनुभव करता एमना अंतरमा अनेक रहस्यों उघडवा लाग्या, जाने पड़दा पछी पड़दा खसी जता होई एवू तैमने अनुभव्यों, जाने जगत माताज, गुरुना स्थाने विराजी, एमने ग्नान, भक्ती, वैराग् प्रेमनी दिक्षा अपता होई एवू एमने अनुभव्यों, ध्यान मा बैस्तानी साथेज, एमना सांधा सजड़ थे जता, अने ध्यान पुरू थता, एक पची एक, शिथिल अने सामान्य बनता, गणिवार, आग्याना जुंड जेवो प्रकाश, तैमनी समक्ष तरवर्त तो केटलिकवार, पिगलेला रूपाना रस जेवा, तेजस्वी मोजाओ, सर्वत्र व्यापी रहला जोता, तेओ जाने के एक नाना बालक जेवा बनी गया, अने कहता, हे मा, मुँ तो तारे शर्णे छूँ, मारे शूँ करवू, के शूँ बोलवू, ए तूज मने शिखव श्री रामकुष्ण परमहंस, देवी नी प्रतिमाने स्थाने, जीवन्त जगदंबाने जोवा माण्या, ए अनुभवूनों वर्णन करता तेओ पाचर थी कहता, तू साचेज मारा हाथ उपर एमना श्वासनों अनुभव करतो, मैं कदापी एमना दिव्य सरूपनों जोयोन थी, एक नानी कन्या बाडाना जेवा आनंद थी, जांजरनों जमकार करता ए मन्दीरना उपरना माले जई रहा छे, एवो अवाज हूं छेक मारा पोताना ओर्णा मा सांबलतो, मरी भूल थाई छे के केंप, ती जोवा माटे हूं ओर्णा माती बहार आवतो, अने ज अने गंगा तरफ द्रस्टिपात करी रहेला जोतो, आबाजू एमना गाम कामार पोकुर मा एमना माता चंद्रामणी देविये, लोकों पासे थी, स्री रामकुष्ण परमहंस ना पागल जेवा व्योहार नी वातो सामड़ी, अने एमना स्वास्थनी चिंताने कारणे एमन कामार पोकुर तेडावया, माताना आगरह थी स्री रामकुष्ण परमहंस दक्ष्ण एश्वर थी कामार पोकुर आवया, ते वखते एमनी उम्मर 23 वर्षनी हती, परंतु हवे ते ओ पहलाना गदाधर रहा ना हता, कामार पोकुर मा एमना भावावेशने जोईने लोकों भारे आश्चर्य थतो, आबाजू एवा विचारे के एमना लग्न करावी देवा थी, एमनू मन भाव दशामा थी नीचे उत्रीने सामान्य बंदशे एवी गणत्री थी कन्यानी शोद करवानू शरू कर्यू, स्री रामकुष्ण परमहंस नो लग्न जीवन अने त्यार प पछी ना विडियो ना भाग बैमा जोईशू जेनी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मा आपी छे एव जरूर थी मान्षों, नमस्कार